जैहिन डिफेंस लवर्स आज की टॉप हैडलाइन्स कुछ इस प्रकार है गोवा के आइनेस हंसा में रफाल एम फैटर के ट्राइल हुए स्टार्ट सीमा पर अभी तक नहीं दिखाई दिये हैं चीन के हत्यारों के साथ नई रोबोटिक सोल्जर जमो किश्मिर के बदगाउं में चलाए गए ऑपरेशन में भारत की फोर्सिस को मिली एक और बड़ी सिफलता 12 जनवरी को हो सकती है भारत और चीन के बीच कोर कमांडर्स लेवल की 14th मिटिंग और पाकिसनी बोट्स दुआरा वाइरल की जा रही फेक वीडियो से सावधान तो जैसा कि पहले के डिफेंस अप्डेट में हमने आपको सूचित किया था कि इस महिने इंडे नेवी द्वारा रफाल फाइटर के नेवल वेरियंट यानि कि रफाल एम के ट्राइल्स कंड़क किया जाएंगे वाले कुछ महीनों में F.A.18 Super Hornet Fighter के भी इस तरह के Trials को इस Sword Based Test Facility में कंड़क किया जा सकता है और केवल F.A.18 ही नहीं बलकि कुछ Media Sources के मताबिक Goa में स्थेद INS Hansa Facility से Gripen Fighter के भी इस तरह के Trials कंड़क किया जाने की संभावना है क्योंकि इंडियनेवी के Carrier Base Fighters के Requirement के जो Tender जारी किया गया था तो इस Tender में Gripen Fighter भी एक Contender के तौर पर शामिल है और जबकि इस मामने से जुड़े कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जिस Rafale M Fighter के Trials को स्टार्ट किया गया है तो वो Rafale Fighter के F-4 Equivalent Standard Nevel Version है और बाकि जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि इंडियनेवी के स्टेंडर में Rafale M और F-18 ये दो ऐसे Fighter हैं जो सबसे Strong Contender के तौर पर देखे जा रहे हैं अब एक कुछ दिनों पहले ऐसी कुछ रिपोर्स देखने को मिली थी जिनमें इस तरह के दावय किये गए थी कि Chinese Army ने भारत के साथ लगी सीमा पर अपने टूप्स को अब Robotic Soldiers से Replace किया है और अब इन्ही रिपोर्स के बीच आज ANI की तरब से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें Security Forces के Top Sources के हवाले से बताया गिया है कि अभी तक चीन के साथ लगे सीमा पर इस तरह के कोई भी Robotic Soldiers नहीं देखे गए है लेकिन Sources का ये भी कहना है कि अगर चीन सीमा पर इस तरह के Robotic Soldiers को Deploy करता भी है तो वो चाइना की Pupers Liberation Army के लिए काफी मददगार साबित होगी क्योंकि जो चीनी सैनिक हैं उन्हें वहां के कडाके की ठंडी से निबटने में बहुत मुश्किल हो रही है और ये लगातार दूसरा साल है जब चीनी सैनिको को उनके सुपिरियर्स द्वारा भारत के साथ लगे सीमाओ पर तैनात रहने के लिए मजबूर किया गया है जहांका टेंपरेचर ही माइनिस 20 से माइनिस 40 डिगरी सेल्सियस की बीच में है और जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि एक तो लद्दाग जैसा हाई एल्टिटूड एरिया और उपर से टेंपरेचर भी माइनिस में तो ये ऐसी कंडिशन्स हैं जहां पर चीनी सैनिको को रहने का बिलकुल भी एक्स्प्रियेंस नहीं है और इस वज़े से जब से भारत और चीन की बीच विवाज शुरू हुआ है और चीनी सैनिको को मजबूरी में एल्लेसी पर तनात रहना पढ़ ला है तो ऐसे में उन्हें मैसिव हेल्थ क्राइसिस का सामना भी करना पढ़ ला है जिसके चलते बहुती कम टाइम पिरेट के अंदर चीन को अपने ट्रोप्स को रोटेट कराना पड़ता है और हमने चीनी सैनिको के इस हैल्थ क्राइसिस पर एक डिटेल वीडियो भी पहले बनाई है अब वो वीडियो भी जरूर देखना क्योंकि उससे आपको मालूम पड़ेगा कि चीन की एसलियत किया है और खेर फिलाल अभी वापिस से इस रिपोर्ट पर आते हैं तो फिलाल सेक्योर्टी सोर्सिस की तरब से तो कन्फर्म किया गिया है कि अब एक सीमा पर हत्यारों के साथ लैस उन्हेंने कोई भी रोबोटिक सोलियर्स तो नहीं देखे हैं जिनकों लेकर कुछ समय पहले चिन्दी मीडिया के तरब से भी दावा किया जा रहा था और चुकि टेंप्रेचर माइनेस पर है तो सीमा के पास ऐसी कई सारे लोकेशन से हैं जहां पर चैनी सोल्जेस को अपने बैरेक से बाहर निकलने में ही दिक्कते आ रही है और सोर्सिस का ये भी कहना है कि अभी चीनी सैनिकों के हालात ऐसे हैं कि वो थोड़े ही समय के लिए अपने बैरेक से बाहर रहते हैं और फिर जैसी उनके हालत खराब होने लगती है वो तो रंती अपने बैरेक में वापिस चले आते हैं और ये एक ऐसा बहुत बड़ा कारण है जिसके चलते हैं अगर चाइना सोल्जेस के बदले अपने रोबोर्स को यहाँ पर तनात करता है तो उससे बस होगा ये कि इनकी जो चीनी सैनिक है उनका सर्वाइवल रेट थोड़ा सा बढ़ जाएगा यानि ये थोड़ा और को समय तब को सर्वाइव कर जाएगे वरना चीनी सैनिक तो आपको केवल वीडियोस में फिट दिखाई देंगे असलियत में वे इसके विपरीथ हैं और अभी तो ये रिपोर्ट भी देखने को मिली है कि वीडियोस में भी चीनी सैनिक नहीं है बलकि वहाँ पर भी चीनी गौवर्मेंट अपने आक्टर्स को इस्तमाल कर रही है जम्मू के पॉनिचक एरिया से एक सस्पेक्टेड ड्रोन को रिकवर किया गिया है और इसको लेकर पुलिस ऑफिशल्स को कहना है कि उन्होंने एक ड्रोन-like आपजेक्ट को रिकवर किया है जो कि अभी उनकी कस्टिडी में है और इस मामले को फिलाल अभी वेरिफाई किया की गई है और जबके कश्मीर IGP के मताबिक 2022 में इसे शुरू हुए केवल साती दिन हुए है तो इन्ही सात दिनों में अभी तक टोटल 11 आतंकियों को धेर किया गिया है और उनमें से अधिकतर जैश और लशकर जैसे सुमरों के संगठन के टॉप के सुमर भी थे और वैसे आतंकियों से याद आया पाकिस्तान ओफिशल्स की तरब से कहा गिया है कि पंजाब में भारत द्वारा S-400 Air Defense System की तनाती को काउंटर बैलेंस करने के लिए पाकिस्तान ने भी अपने तरब से पूरी तैयारी कर रखी है और पाकिस्तानी मिलिटरी की मेडिया विंग ISPR की DG के लिए पाकिस्तान मिलिटरी भारत के इस लेटेस्ट डिप्लायमेंट और प्रक्यूर्मेंट से एच्छ तरीके से अवेर है और इसके लिए हम में जरूडी मेजर्स लिए हैं खैर पाकिस्तान को और क्या ही कहना लेकिन हाँ अगर आपने अबी तक हमारे चैनल को सब्सक् सब्सक्राइब करने के लिए मान गये हैं तो सब्सक्राइब से पहले लाइक का बटन पढ़ता है तो इसको क्लिक करते वे जाए गौर्मेंट सोर्सिस के मुताबिक भारत और चीन 12 जन्वरी को को कोर कमांडस लेवल की 14th मिटिंग को आयूजीत कर सकते हैं और इस मिटिंग के और सीनिर ऑफिशल की तरब से बताया गया है कि निकट भविश्य में इस पुल का निर्मान करने के लिए भारत और नेपाल MOU साइन करेंगे और इस पुल का जो निर्मान का रही है उसे तीन सालों के अंदर पूरा किया जाएगा इसके लावा एक अपडेट ये भी सामने पूरी वीडियो को शेयर ना करें लेकिन वीडियो के इस वाले अपडेट को जितना ज्यादा हो सके उतना ज़ादा शेयर करें तो पहले आपको ये बता दें कि हुआ किया है तो आपको बता दे कि सोशल मेडिया पर एक फेक वीडियो काफे जज़ादा वाइरल हो रही है और इस वीडियो के साथ ये दावा किया जा रहा है कि कैबिनेट कमेटियों सिक्योरिटी यानि कि CCS क हाई लेवल मिटिंग के तोरान इंडिन आर्मी की जो six soldiers हैं उनको हटाने की बात की गई है हालनकि अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको clear हो जाएगा कि ये एक fake news है क्योंकि जाहिड से बात इस fake news को फैलाने के लिए इस वीडियो में अलग से voice over किया गिया है चुकि साफ मालूम पढ़ता है और इस fake वीडियो को पाकिसानी बॉट्स द्वारा fake accounts बना के viral किया जा रहा है और ऐसा ही एक fake account बनाया गिया है अंजली कौर नाम से और इस तरह का ये केवल एक नहीं बलकि ऐसे कई सारे accounts है जो सोशल मीडिया पर इस fake वीडियो को viral करने में लगे हुए है और जो ये पाकिसानी बॉट्स हैं ये इस fake वीडियो के साथ इस बात की पूरी कोशिस कर रहे है कि इसको अधिक से अधिक फैला कर भारत में सामुदाइक हिंसा को भड़काया जा सके तो इसलिए हमारा आप सभी से अनुरोध है कि इस वाली वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और सभी लोगों को जागरुक करें कि ये वीडियो पूरी तरीकी से फेक है और इस पर यकीन ना करें और अगर आपको सोशल मीडिया पर इस तरह के फेक एकाउंट देखते हैं तो उनको जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा रिपोर्ट करें और हम आपको एक बाप फिर से यह स्पस्ट कर दें कि इस fake viral video में जो भी दावे किये जा रहे हैं वो पूरी तरीके से गलत है और इस तरह का discussion CCS की meeting में ना तो पहले कभी हुआ है और नहीं आगे जाके कभी हो सकता है और हमारा भी government authority से यह अनुरोध है कि उन से भी fake accounts पर तु तो आपको बता दे कि आज एक दिन 2003 में operation program के हिस्से के तौर पर इंडिन आर्मी के captain SK गांधी अपने दे में साहस और वीरता का परिचे देते हुए वीरगती को प्राप्त हुए थे और उनकी वीरता के लिए उन्हें मरडो प्रांथ सेना medal से भी समानित किया गया था और ज तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही उमीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें ज्यादा से आदा शेर करें इस वीडियो को लेकर कोई भी सुझाव हो सवाल हो उसके लिए comment section open है और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें